वाड़ी पुलिस स्टेशन के तहत चोरियों के मामले के आरोपियों पर अब पुलिस ने शिकंजा कसा। सात जनवरी को दो विधि संघर्ष बालक व आरोपी महादेव नगर लावा निवासी दीपक सुरेश वर्मा उम्र 27 को पुलिस ने अटक किया। प्राप्त जानकारी के अनुसार फिरियादी मधुकर लेआउट दाभा निवासी रोशन मधुकर पाटिल 7 जनवरी को अपने बहन के साथ अग्रवाल एचपी गैस में खाली सिलेंडर लेकर नया भरा सिलेंडर लिया। छुट्टे पैसे नहीं होने से सिलेंडर को रखकर पैसे छुट्टे कराने के लिए एक दुकान में गए। उतनी समय में चोरों ने सिलेंडर पर हाथ साफ कर दिया। मधुकर पैसे छुट्टे कर वापस आने पर उसे सिलेंडर दिखाई नहीं दिया। दत्तवाड़ी स्थित अग्रवाल गैस एजेंसी को इसके बारे में पूछा तो सिलेंडर चोरी होने की जानकारी दी। फिरियादी मधुकर ने तुरंत वाड़ी पुलिस स्टेशन में घटना की शिकायत दर्ज की। पुलिस ने संदिग्ध आरोपी दीपक सुरेश वर्मा को ताबे में लिया व पूछताछ की तो सिलेंडर चोरी करने की कबूली दी। वाड़ी में चोरी हुए और चोरियों की भी पुलिस ने आरोपी से पूछताछ की तो 10 मई 2020 को डिफेंस क्वार्टर से सिलेंडर, 26 जनवरी 2020 को डिफेंस से ही आंगनवाड़ी क्रमांक एक सौ इक्यानवे नगलावाड़ी से बर्तन चोरी की कबूली दी। वहीं दो विधि संघर्ष बालकों ने 3 जनवरी 2021 को कोले लेआउट से गाड़ी से 60 लीटर डीजल चोरी व एमआईडीसी में चोरी करने की कबूली दी, जिसके आधार पर वाड़ी पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर आरोपी को अटक किया। एचपी कंपनी के तीन सिलेंडर कीमत पाँच हजार पाँच सौ, एक्टिवा कीमत पंद्रह हजार, आंगनवाड़ी से स्टील बर्तन व अनाज कीमत आठ हजार सात सौ, डियो गाड़ी कीमत पंद्रह हजार, छोटा हाथी कीमत एक लाख रुपए, कुल एक लाख बयालीस हजार रुपए का मुद्देमाल पुलिस ने जब्त किया। DB incharge PSI Avinash Jaybhai, police हवलदार सुनील मस्के, प्रदीप सतीश, ईश्वर राठौड़ ने कार्रवाई को अंजाम दिया। डीसीपी परिमंडल एक सह पुलिस आयुक्त अशोक बागुल, पीआई प्रदीप सूर्यवंशी के मार्गदर्शन में आगे की कार्रवाई चल रही है। वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।